नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे Passport Size Photo बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ऑलरेडी Passport Size Photo को यहाँ पे बना के रखा है। इसका प्रोसेस मैं step by step आपको दिखाऊंगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे Microsoft Word को ओपन कर लेना है। अब मैं यहाँ पे पेज के ओरिएंटेशन को चेंज करूँगा। आपको जाना होगा पेज लेआउट टैब और यहाँ से देखिए ओरिएंटेशन नाम का एक ऑप्शन मिलेगा पेज सेटअप ग्रुप में। यहाँ से लैंडस्केप आपको कर लेना है। तो ये देखिए पेज हमारा जो है वो यहाँ पे लैंडस्केप हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे मार्जिन ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से क्लिक करके मार्जिन को हम कर देंगे नैरो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्जिन भी यहाँ पे थोड़ा छोटा हो चुका है। अब यहाँ पे हम इमेज को इंसर्ट करेंगे। इमेज इंसर्ट करने के लिए आपको जाना पड़ेगा सबसे पहले इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए पिक्चर नाम का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपने इमेज को चूज़ कर लेना है, मतलब कि आपने जहाँ पे इमेज को सेव किया है वहाँ से आप इमेज को चूज़ कर लेंगे। मैं यहाँ पे पहला वाला फ़ोटो जो है इसको यहाँ पे चूज़ करूँगा और एक बार इंसर्ट में आके क्लिक करूँगा। क्लिक करने के साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा इमेज जो है वो यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। अब मैं इस इमेज को थोड़ा एडिट कर लूँगा। सबसे पहले मैं यूज़ करूँगा क्रॉप ऑप्शन को। इसके लिए आपको जाना होगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद एकदम राइट साइड में यहाँ पे देखिए क्रॉप ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने इमेज को अपने हिसाब से क्रॉप कर लेना है। इमेज क्रॉप होने के बाद आपको सिर्फ एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही आपका इमेज जो है वो यहाँ पे क्रॉप हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे एक बार ध्यान दीजिएगा, ऊपर की तरफ देखिए जो फॉर्मेट टैब था वो अभी यहाँ पे नहीं है। फॉर्मेट टैब सिर्फ इमेज को जब आप सिलेक्ट करेंगे तभी यहाँ पे आपको दिखाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे इमेज को सिलेक्ट किया है, ऊपर की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं आप फॉर्मेट टैब आ चुका है। यहाँ से हम अभी पिक्चर बॉर्डर अप्लाई करेंगे। इसके लिए फॉर्मेट टैब से आपको जाना पड़ेगा पिक्चर बॉर्डर्स में, और पिक्चर बॉर्डर के अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा विड्थ का। यहाँ से किसी भी विड्थ को चूज करके आप पिक्चर बॉर्डर अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पिक्चर बॉर्डर अप्लाई कर दिया है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो Microsoft Word में अगर किसी भी इमेज को आप इंसर्ट करते हो तो इजीली आप उसको कहीं पे भी मूव नहीं कर सकते। मूव करने के लिए आपको फॉर्मेट टैब से रैप टेक्स्ट ऑप्शन को इनेबल करना पड़ेगा। इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे फॉर्मेट टैब में और यहाँ से देखिए रैप टेक्स्ट एक ऑप्शन है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप स्क्वायर या फिर टाइट किसी में भी क्लिक करके उसको एक्टिवेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे टाइट में क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के साथ देखिए अभी आप इस इमेज को कहीं पे भी अपने पेज में मूव कर सकते हो। दोस्तों अब मैं इस इमेज को छोटा करके एकदम पासपोर्ट साइज इमेज के साइज में लेके आऊँगा।
ये देखिए, मैंने इसको छोटा कर दिया है। दोस्तों, अगर आप इस इमेज को एडिट करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए एडजस्ट नाम का एक ग्रुप मिलेगा। एडजस्ट ग्रुप में आपको यहाँ पे देखिए करेक्शंस नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपने इमेज का ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस को इजीली चेंज कर सकते हो। ठीक उसके नीचे ही यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कलर का, जहाँ से आप क्लिक करके फोटो को ब्लैक एंड व्हाइट या फिर कलरफुल आप कर सकते हो। जस्ट एक बार क्लिक करने के साथ ही वो स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों, बिल्कुल ऐसे ही अपने इमेज को आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। दोस्तों, अब मैं आपको इस इमेज का डुप्लीकेट फोटो मतलब कि कॉपी करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको इमेज को सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी प्रेस करना है। कंट्रोल डी प्रेस करने के साथ ही इमेज का एक कॉपी हो जाएगा। फिर आपको इसको क्लिक करके यहाँ पे एडजस्ट कर देना है। फिर से मैं कंट्रोल डी प्रेस करूंगा, फिर से डुप्लीकेट कॉपी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको भी यहाँ पे एडजस्ट कर दिया है। बाकी सारे इमेज को भी कंट्रोल डी प्रेस करके अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। फिर मैं यहाँ पे इस इमेज का एक ग्रुप बनाऊंगा। ग्रुप बनाने के लिए आपको सबसे पहले सारे इमेज को वन बाय वन सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे किसी भी इमेज के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ग्रुप नाम का एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से आपको ग्रुप में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही इन सारे फोटो का एक ग्रुप बन जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे एक बार ध्यान दीजिएगा, अब अगर मैं कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ, कंट्रोल डी प्रेस करने के साथ ही ऊपर के सारे फोटो का एक डुप्लीकेट कॉपी होके निकल आएगा। अब इसको अपने हिसाब से आप यहाँ पे नीचे की तरफ एडजस्ट कर सकते हो। फिर मैं यहाँ पे कंट्रोल डी प्रेस करके तीसरा कॉपी निकालूंगा और उसको भी नीचे की तरफ यहाँ पे सेट कर दूंगा। अब मैं यहाँ पे इन सारे इमेज को वन बाय वन सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद मैं चला जाऊँगा ग्रुप ऑप्शन में और यहाँ से ग्रुप में जाके एक बार क्लिक करूँगा। क्लिक करने के साथ इन सारे फोटो का एक ग्रुप यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने Microsoft Word में Passport Size Photo बनाने का प्रोसेस आपको यहाँ पे दिखा दिया है। अब आप इन फोटोज़ को इजीली किसी भी फोटोशॉप या फिर अपने प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हो। तो दोस्तों, ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप Microsoft Word में Passport Size Photo को बना सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.